नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग मेरे प्यारे दोस्तों। आ गया है आपका होस्ट एंड दोस्त Ankit Avasthi लेकर के ताजा तरीन सवाल जो कि बने हैं दिन भर की और कल रात तक की सुर्खियों से। स्वागत है मेरे सभी मित्रों का जो मेरे साथ में इस समय लाइव जुड़ चुके हैं। आपने सभी मित्रों को लाइव आने का इन्विटेशन भेज चुके हैं, पेन पेपर हाथ में है, इंडिया और वर्ल्ड का मैप साथ में है। स्वागत करता हूं अपने सभी मित्रों का। दिनांक 7 जून 2022, Real News and Analysis सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद महत्वपूर्ण। फिर चाहे आप UPSC, SSC, बैंकिंग, रेलवे जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यदि वहां पर current affairs with proper analysis पूछा जाता है तो आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के session की और जानना शुरू करते हैं क्या कुछ खास है। लेकिन हमेशा की तरह सबसे जरूरी जानकारियों में रेफरल कोड की जानकारी। मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज करके अनअकैडमी के किसी भी subscription पर आप 10% तक discount प्राप्त कर सकते हैं। इसके साथ साथ यदि आप चाहते हैं एसएससी, UPSC कैटेगरी के अंदर subscription लेना, तो इन दिनों एक ऑफर चल रहा है, that is SSC assure. SSC assure का मतलब है यदि आप दो साल का subscription लें और आपका एग्जाम ना निकले तो छह महीने का अतिरिक्त subscription अनअकैडमी के द्वारा आपको ऑफर किया जाता है। और भी तमाम जानकारियां आज के session में आप सभी को subscription रिलेटेड दी जाएंगी। इसी बीच में आज का मोटिवेशन है, if you want to achieve greatness stop asking for permission. अब ये तो खैर ठीक है, आज मैंने एक थॉट सोचा, पढ़ा, कहीं मिल भी गया मुझे अच्छा सा, और मैंने उसको लिख भी रखा है। मैं मेरा एक थॉट्स कहीं मुझे मिला, कहीं आ, कहीं ग्रुप में साझा हो रहा था, कहीं पर मैंने देखा और मुझे बहुत शानदार लगा। मैं आपसे साझा करना चाहूंगा। थॉट था, don't compare, तुलना मत करिए। Don't try to be someone else, किसी दूसरे जैसा बनने का प्रयास मत करिए। Try to be best version of yourself. मुझे लगता है कि शायद ये वो पंक्ति है जिसकी आप और मेरे जैसे बहुत सारे लोगों को जरूरत है। मेरे बहुत सारे मित्र इस पंक्ति का महत्व समझें। ये तो मोटिवेशन जो टीम ने डाल दिया ठीक है, लेकिन मेरा मानना यह है, जो मैंने आपसे पंक्ति दोहराई, मैं फिर से एक बार दोहरा देता हूं। Don't compare yourself, try to be best of yourself. मतलब आप किसी से अपनी तुलना मत करिए, किसी के जैसा बनने की कोशिश मत करिए। आप जैसे हैं, क्योंकि दुनिया में ईश्वर ने आपको एक अलग पहचान के साथ जन्म देकर भेजा है, तो आप जैसे हैं, आप इस धरती पर अपनी उसी पहचान को विशिष्ट बनाइए। उदाहरण के रूप में मैं बता देता हूं, आप में से विशेष रूप से जो ग्रेजुएशन में परसुइंग स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ एक बहुत बड़ा डायलेमा क्या, अगर उनका कोई दोस्त डिफेंस एग्जामिनेशन में सेलेक्ट हो गया, मान लीजिए एनडीए या सीडीएस निकाल लिया, उन्हें लगता है कि साहब मेरे को भी लेफ्टिनेंट ही बनना है, फिर अचानक पता चलता है कि उन्हीं का एक दोस्त ऐसा है जिसका एमबीए में आईआईएम में एडमिशन हो गया। आपको लगता है कि नहीं भाई एमबीए करना है क्योंकि विदेश में रहने का मौका मिलेगा। फिर अचानक सुनने का मौका मिलता है कि मेरे किसी दोस्त ने UPSC फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लिया। यार नौकरी तो एक ही है, बाकी सब बर्बादी है। फिर एक दोस्त मिलता है, यार तेरे को पता है उसने इस बार सबसे ज्यादा टैक्स भरा है, मजे तो बिजनेसमैन के ही हैं भाई, बाकी तो सब यूं ही हैं। ये जो लाइंस है ना, ये आपको आपके साथ भी और आपके जानने वालों के साथ भी देखने और सुनने को मिल जाती होंगी। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आप सबको हमेशा पता होनी चाहिए और वो ये है कि इस दुनिया में आप इकलौते हैं और इस दुनिया में हर क्षेत्र के अंदर कोई ना कोई व्यक्ति टॉप पर है। कोई भी व्यक्ति सभी क्षेत्र में टॉप पर नहीं हो सकता। यदि सभी लोग आईएएस बन जाएंगे तो फिर बच्चों को पढ़ाएगा कौन, मरीजों का इलाज कौन करेगा, पुलों का निर्माण कौन करेगा, अंतरिक्ष में रॉकेट कौन भेजेगा? समझ रहे हैं आप? हर क्षेत्र के अंदर विशिष्टता है और हर क्षेत्र के अंदर जो व्यक्ति है वो अपने हिसाब से बेस्ट है। तो अपने अंदर ये भाव लेकर आना कि बेस्ट कौन है। कई बार बच्चे पूछते हैं इस प्रकार के सवाल, सर बढ़िया क्या होता है? बढ़िया एक अधिकारी बनना होता है, सर बढ़िया एक बिजनेसमैन बनना होता है। सब चीजें बढ़िया हैं। एक बिजनेसमैन अपने सेक्टर के अंदर बहुत बढ़िया है, एक अधिकारी अपने सेक्टर के अंदर बहुत बढ़िया है। अपने अंदर विचार ये लाइए कि आप जो भी करना चाह रहे हैं ना, वो आपका बेस्ट हो। फिर चाहे आप सिंगर बन रहे हो, चाहे आप राइटर बन रहे हो, चाहे आप कार्टूनिस्ट बन रहे हो, जो भी हो, आप अपने क्षेत्र के बेस्ट बनने का प्रयास करिए। दस सेक्टर्स के बारे में विचार मत करिए। ये आज का थॉट था जो मुझे लगा, जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, मैंने कहा कि आप सबसे साझा करूंगा। सुनिए साहब, शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। मेरे साथ में उपस्थित हो चुके हैं श्रवण, मनीष, संदीप, लोकेश, विमल, सृजन, हरि, दुर्गेश, विशाल, अंशुल, पंकज, विमल, वेदानंद, अमीरेट्स, वैशाली, हर्ष, सभी साथियों का स्वागत। जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए, सभी साथियों को लाइव आने का इनविटेशन भेज दीजिए। चलिए साथियों, शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहला सवाल जो आज का है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है, आप सभी को मालूम होगा, मैंने आपको बताया था कि नुपुर शर्मा जो कि भाजपा की प्रवक्ता हुआ करती थी, उनके द्वारा पैगंबर साहब के खिलाफ कोई टिप्पणी की गई थी, कोई स्टेटमेंट ऐसा दिया गया था जिससे कि पूरे देश में तो विरोध हुआ ही, जो मुस्लिम समुदाय है उन्होंने तो उनका विरोध किया ही, खुद बीजेपी ने उन्हें राष्ट्रीय प्रवक्ता के पद से हटा दिया। और यह विरोध बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि गल्फ कंट्रीज के द्वारा बायकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स ट्रेंड होने लगा। यह सेशन मैंने आप लोगों को ऑलरेडी आज से दो तीन दिन पहले करा दिया है, लेकिन फिर भी एक प्रश्न यहां पर बहुत बड़ा बना रह गया और वो ये कि भारत ने गल्फ नेशंस के द्वारा दी गई प्रतिक्रिया पर इतनी तत्परता से कार्रवाई क्यों करी? बहुत ही बड़ा प्रश्न है और यह प्रश्न इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है और इस समय यह हर जगह चर्चा का विषय बना हुआ है कि भारत ने अल्टीमेटली गल्फ देशों के द्वारा, खाड़ी देशों के द्वारा, पर्शियन गल्फ में रहने वाले जो देश हैं Saudi, UAE, Kuwait, Bahrain, Oman, Iraq, Iran, इनकी बात पर इतना जल्दी प्रतिक्रिया देते हुए अपनी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता के पद को क्यों हटा दिया, उनको पद से क्यों हटा दिया? यानी एक प्रकार से सरल रूप से यूं समझिए कि सरकार क्या गल्फ के दबाव में आ गई? बड़ा प्रश्न है। तो चलिए मैं आपको आज के session में बताऊंगा कि भारत के लिए खाड़ी देश क्यों मायने रखते हैं, कितने महत्वपूर्ण हैं खाड़ी देश और भारत के संबंध उनके साथ कितने ज्यादा दृढ़ हैं। आज के session को हम शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे मैं कुछ तथ्यात्मक जानकारियां लिख के लाया हूं आप सबके लिए, वो मैं आपके साथ साझा करूंगा। लेकिन इससे पहले आपसे निवेदन है, आप खुद भी इस प्रश्न को एक mains answer writing point of view से प्रिपेयर करें। मैं आपको बहुत सारे फैक्ट्स दूंगा, आसानी से आपके 250 शब्द का जो आंसर होता है वो पूरा हो जाएगा। खाड़ी देशों का भारत के लिए क्या महत्व है, ये पूरा session मैंने इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर से तैयार किया है, तो आपको उसे पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको वहां से सारी चीजें बता देता हूं। ठीक है, चलिए साथियों शुरू करते हैं, क्योंकि आप सभी को याद होगा मैंने आज से एक दिन पहले ही भारतीय नेता द्वारा पैगंबर साहब पर की गई टिप्पणी के ऊपर जो खाड़ी देशों के द्वारा प्रतिक्रिया थी वो भी मैंने करा दी थी और इसके साथ साथ मैंने अन्य जानकारी भी आप लोगों को करा दी थी। शुरुआत करते हैं आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी की, लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि अब तक जो नंबर है, जो हमसे जो लोग भारत का प्रतिकार या विरोध कर चुके हैं, अपनी शिकायत दर्ज करा चुके हैं, लगभग वो चौदह इस्लामिक कंट्री हो चुके हैं जिन्होंने कहा है कि भारतीय नेता के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट, क्योंकि जो पार्टी सत्तारूढ़ है उसी के नेता के द्वारा दिया गया स्टेटमेंट सही नहीं था और इसके खिलाफ उन्होंने अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराया है। लेकिन प्रोटेस्ट दर्ज कराया, ठीक है, भारत सरकार तुरंत उनके कहे अनुसार या समझिए कि उनको खुश करने के लिए अपने पद से उस व्यक्ति को हटा दी, ठीक है। लेकिन हमारे लिए अब यह थोड़ा सा समझना जरूरी होगा क्या महत्व है हमारे लिए गल्फ नेशंस का। तो सवाल बना लीजिए कि भारत के लिए गल्फ का क्या महत्व है, और इस प्रश्न को कराने के लिए मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण दिशाओं में इस प्रश्न का जवाब देने का कोशिश करूंगा। आप इस प्रश्न को समझने के लिए ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जब भी हम बात करें, अच्छा पहले तो मैं यह बता दूं कि आप खाड़ी देश किसको कह रहे हैं। भारत के पश्चिम में जो पर्शियन गल्फ है, मुझे कमेंट बॉक्स में जरा बताइए अरेबियन सी से पर्शियन गल्फ को जोड़ते समय जो स्ट्रेट पड़ती है, जो जल संधि पड़ती है, उसका नाम क्या है? मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि आप लोग उस बात को समझ पा रहे हैं या नहीं, क्योंकि मैंने आप लोगों को वर्ल्ड मैप साथ में रखिए ऐसा कहा है और आपने रखा होगा, मुझे पूर्ण विश्वास है। जल्दी से अपने सामने रखे हुए वर्ल्ड मैप को देखिए, दिशाओं के आधार पर ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, लेफ्ट में वेस्ट और राइट में ईस्ट को देखिए। इंडिया के वेस्ट में चलिए, यहां पर अरब सागर, अरब सागर के बगल में यहां पर फारस की खाड़ी, पर्शियन गल्फ, उसके बगल में जो स्ट्रेट है ना, जो इन दोनों को जोड़ रही है, उसका नाम जल्दी से बता दीजिए। ऋषि ने आंसर दे दिया है, हॉर्मुज स्ट्रेट नाम है इसका, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। अच्छा साथियों, अब मैं चलता हूं मुद्दे के ऊपर कि आफ्टर ऑल गल्फ हमारे लिए क्यों मायने रखता है। पैर की कोई नस खिंच गई है, एनीवे, तो चलिए साथियों, भारत के विषय में गल्फ हमारे चार बड़े महत्वपूर्ण मुद्दों में काम का है। भारत और गल्फ के रिश्ते चार डायमेंशंस में डिस्कस किए जा सकते हैं। सबसे पहला तो आप में से अधिकांश लोगों को पता है कि भारत के लिए गल्फ ऑयल और गैस के लिए महत्वपूर्ण है, यह तो सबको पता है, यानी कि अगर मैं किसी को ना भी बताऊं तो भी वो ये आंसर तो दे ही देगा, हमारा सारा खाड़ी से ही तेल आता है। नंबर दूसरा जो इंपॉर्टेंट तर्क है जो भारत का खाड़ी के साथ मायने रखता है वो ट्रेड है, और इन सभी बातों के बारे में हम प्रॉपर तरीके से डिस्कशन करेंगे। तीसरा नंबर जो हमको पढ़ना चाहिए वो है बड़ी मात्रा में भारतीयों के द्वारा गल्फ में नौकरी किया जाना, यानी कि एनआरआई, नॉन रेजिडेंशियल इंडियंस, या फिर भारतीय कामगार, यानी कि जो भारत से लोग काम करने गए हैं गल्फ में उनकी संख्या। और नंबर चार पर है विदेशी संप्रेषित धन, जिसे रेमिटेंसेस कहते हैं, यानी कि संप्रेषित धन। इसके बारे में भी हम आपसे आज चर्चा करेंगे, संप्रेषित धन। ये चार मुद्दे हैं जिनको लेकर के आपको गल्फ और भारत का रिश्ता समझना चाहिए। चलिए आपको अब यहां पर कुछ तथ्यात्मक जानकारी एक एक करके देने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले शुरू करते हैं ऑयल और गैस के बारे में। यहां पर एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं, और फैक्ट यह है कि भारत अपनी कुल ऊर्जा आवश्यकता के लिए जो ऑयल और गैस जरूरी है उसका 84%, ये तथ्य लिखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आपके किसी भी आंसर में काम आ जाएंगे, इसलिए आप इन्हें जरूर लिखिएगा। कितना? भारत अपनी कुल जरूरत का 84% ऑयल और गैस इंपोर्ट करता है। इंपोर्ट कितना करता है? 84%, मतलब 16% हम अपना ऑयल खुद से निकालते हैं अपने देश में से, जैसे बॉम्बे हाई हुआ, राजस्थान हुआ, या फिर असम डुगबोई हुआ, इन सब क्षेत्रों से निकालते हैं, ठीक है। नंबर एक बात। दूसरी बात, टोटल ऑयल का 84% इंपोर्ट करते हैं। नंबर नेक्स्ट, हमारे जितना भी ऑयल इंपोर्ट किया जाता है मतलब अगर हम कहें कि हमारी कुल ऊर्जा आवश्यकता 100 लीटर तेल की है तो साहब उसमें से 60 लीटर तेल यानी 60 परसेंट हमारा जो है ना वो गल्फ देशों से इंपोर्ट किया जाता है। तो ये तथ्यात्मक जानकारी क्यों महत्वपूर्ण हुई वो समझ में आ जाना चाहिए। फिर आपके मन में एक प्रश्न बनेगा, गल्फ से हमने 60 परसेंट बनाया तो बाकी 24 परसेंट हमने कहां से मंगाया? यह तथ्यात्मक जानकारी आप जान लीजिए कि भारत अपने तेल की आवश्यकता कुल मिलाकर 27 देशों से मंगाकर पूरी करता है। इस प्रकार से दिमाग में कंसेप्ट बिठा लीजिएगा। यह नहीं है कि भारत केवल इराक से ही तेल मंगाता है, कि अमेरिका से ही मंगाता है, कि रशिया से ही मंगाता है, कि यूएई से मंगाता है। 27 देशों से भारत अपना तेल इंपोर्ट करता है। तो यह मैंने आपको फैक्ट्स बता दिए। अच्छा, एक ऐसा प्रश्न जिसका आंसर आप और हम अक्सर खोजते रहते हैं, समटाइम्स वो अच्छे आर्टिकल्स में लिखा मिल जाता है। मुझे इंडियन एक्सप्रेस में वो आर्टिकल के अंदर लिखा मिला। यह तथ्य आप अपने साथ जरूर रख लीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भारत कुल कितने बिलियन डॉलर का तेल इंपोर्ट करता है। यह तथ्य आप याद कर लीजिएगा। भारत अपने कुल आवश्यकता में 77 बिलियन डॉलर का तेल इंपोर्ट करता है। कितना? 77 बिलियन डॉलर, इतनी राशि का हम लोग तेल इंपोर्ट करते हैं। कहां से? गल्फ कंट्रीज से हम तेल इंपोर्ट करते हैं। यह तथ्य, मतलब कुल मिलाकर के हम इतना तेल इंपोर्ट, 77 बिलियन डॉलर का तेल इंपोर्ट करते हैं। भारत कुल जितना ऑयल इंपोर्ट करता है, या फिर समझिए जितना भी हम दुनिया भर का सामान मंगाते हैं, उसमें से एक बटे पांच हिस्सा यानी हमारे कुल इंपोर्ट का 20 परसेंट जो धन है वो ऑयल के खरीदने पर हमारा खर्च हो जाता है। यह तथ्य भी आपको पता होना चाहिए। यानी 77 बिलियन डॉलर का हम लोग तेल मंगाते हैं, यह तथ्य आपको पता होना चाहिए। आपके आंसर में एक आंसर की तरह से पॉइंट लिखा होना चाहिए। फिर एक सवाल बनता है, भारत का 84 परसेंट आवश्यकता का तेल इंपोर्ट किया जाता है, यह वैल्यू है कितनी? 84 परसेंट है कितना? तो आंसर है हम दो सौ उनतालीस मिलियन टन। यह तथ्य भी याद कर लीजिएगा। मैंने बहुत सारे फैक्ट्स आपके लिए एकत्रित किए हैं और भी पत्र पत्रिकाओं का मैंने सहायता ली है, लेकिन मेजॉरिटी मैंने आपको बता दी। 239 मिलियन टन हम तेल इंपोर्ट करते हैं पूरी आवश्यकता का। तो ये आपको ऑयल और गैस के बारे में बताया। अब इस फैक्ट को समराइज कर लीजिए कि गल्फ हमारे लिए क्यों मायने रखता है। नंबर एक, हमारी ऊर्जा आवश्यकता का 60 परसेंट हम कहां से मंगा रहे हैं? गल्फ से मंगा रहे हैं। हम अगर 77 बिलियन डॉलर का ऑयल इंपोर्ट करते हैं तो लगभग 42 बिलियन डॉलर का ऑयल हम गल्फ कंट्रीज से इंपोर्ट करते हैं। नंबर नेक्स्ट, भारत चूंकि 84 परसेंट ऑयल इंपोर्ट पर निर्भर करता है, ऐसी स्थिति में हम गल्फ की नाराजगी बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
क्लियर? पॉइंट नंबर वन जो आपको पता होना चाहिए। इतनी बात समझ में आ गई। मैं इस जगह यह भी स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि आप गल्फ को यह समझ करके ट्रीटमेंट ना दें कि गल्फ पाकिस्तान के प्रभाव में कोई निर्णय लेता है। जी नहीं, गल्फ का भारत के साथ बहुत ही जबरदस्त और मजबूत संबंध है और भारत और पाकिस्तान की तरह हम लोग धर्म के आधार पर एक दूसरे से बटे हुए नहीं हैं। भारत और गल्फ नेशंस एक दूसरे के परम मित्र हैं और उनकी मित्रता को हम बहुत ज्यादा वैल्यू देते हैं। हम आपके साथ में आगे बढ़ते हैं। नंबर आपको समझ में आया होगा, अभी आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। रिसेंटली एक देश के राष्ट्र अध्यक्ष की मौत हुई थी, भारत ने अपने झंडे झुकाकर रखे थे, आपको पता होगा आधा झंडा हमने झुकाया था। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कौन से देश के राष्ट्र अध्यक्ष हाल ही में मरे थे। ठीक है, चलिए अब ये तो हुआ तेल का व्यापार। तो क्या केवल हम गल्फ के साथ तेल का ही व्यापार करते हैं? जी नहीं। अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ जो आप सबको जरूर पता होना चाहिए कि मतलब गल्फ हमारे लिए केवल कोई मतलब यूं नहीं है कि खाड़ी का टुकड़ा है तो छोड़ दो आप उसको, अवॉइड कर दो। जी नहीं। अब मैं आपको एक बहुत जरूरी जानकारी देता हूं। देखो साथियों, एक संगठन है, बिल्कुल हमने यूएई के केस में ऐसा किया था, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत सारे बच्चों ने आंसर दे दिया है, फातिमा, राकेश, परसन, अभिनंदन, हर्षित, सचित, सभी के आंसर सही है बेटा। आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा पॉइंट सुनो। आपको मालूम है भारत और यूएई के बीच का जो व्यापार है वो भारत के जो टॉप एक्सपोर्टर्स हैं या फिर कुल व्यापार की अगर हम बात करें तो यूएई के साथ भारत अपना टॉप थर्ड नंबर का व्यापार करता है। मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताता हूं, तब तक मैं आपसे कमेंट में क्वेश्चन पूछना चाहूंगा और क्वेश्चन है जीसीसी, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल, इसमें कुल कितने देश आते हैं? क्योंकि खाड़ी है तो खाड़ी के अंदर जीसीसी की बात होगी, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल की बात होगी। आपसे सवाल है इसमें कितने देश आते हैं। मैं इन देशों के साथ में मेजोरिटी ऑफ कंट्रीज जो है ना उनके साथ भारत का व्यापार आपको बताने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले मैं चर्चा करता हूं इन देशों में से एक देश जिसका नाम है यूएई। मैंने जैसे आपको बताया, हाल ही में भारत के वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा दिए गए आंकड़ों के अनुसार भारत सबसे ज्यादा व्यापार किसके साथ किया इस बार? 119 बिलियन डॉलर का व्यापार हमने यूएसए के साथ किया। नंबर दो पर हमने चाइना के साथ 115 बिलियन डॉलर का व्यापार चाइना के साथ किया। नंबर तीन पर मेरे प्यारे साथियों व्यापार में यूएई आया, जिसके साथ हमने बहत्तर पॉइंट नौ बिलियन डॉलर का व्यापार किया। आप सोचकर देखिए, भारत का थर्ड लार्जेस्ट जो ट्रेड पार्टनर है वो यूएई है। बहुत सारे बच्चों ने बहुत गलत गलत आंसर दिए हैं। कुल मिलाकर के मेरे प्यारे साथियों छह देश हैं जीसीसी के अंदर, जिनमें नाम है यूएई, बहरीन, सऊदी अरब, ओमान, कतर और कुवैत। ठीक है, ये देश हैं, इसके अंदर इराक शामिल नहीं है, ये मैंने आपको बता दिया है, कहीं आप लोग कंफ्यूज होते रहे। साथ में इसमें ईरान भी शामिल नहीं है।
अच्छा, इसके बाद में यूएई के साथ में हमने ट्रेड पार्टनर बता दिया, यूएई हमारा थर्ड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है, व्यापार के केस में मैं बात कर रहा हूं। अब दूसरा देश जो गल्फ का, गल्फ काउंसिल के अंदर काउंट होता है, दैट इज सऊदी अरब। अगर हम सऊदी अरब की बात करें मेरे प्यारे साथियों, आपको जान के आश्चर्य होगा, भारत का तीसरा तो लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर यूएई है, भारत का चौथा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर जो है वो सऊदी अरब है, जिसके साथ हम लोग 42.9 बिलियन डॉलर का व्यापार किए। कितने का व्यापार किए? 42.9 बिलियन डॉलर का व्यापार किए। कॉमन सेंस लगाना, हम केवल तेल का व्यापार नहीं करते, तेल का व्यापार तो 77 बिलियन डॉलर का ही है, जो तो यूएई अकेले से ही पूरा हो गया। हम यूए सऊदी अरब के साथ, जो कि चौथा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, उसके साथ हम सबसे ज्यादा व्यापार करते हैं। अब ध्यान से सुनना, अगर मैं ये बहत्तर और ये बयालीस मिला दूं तो हम यूएसए को कहीं पीछे छोड़ देते हैं, हम चाइना को बहुत पीछे छोड़ देते हैं। मतलब यह है कि गल्फ कॉपरेशन काउंसिल जो छह देशों का संगठन है, हम अकेले उसके साथ बहुत बड़ा व्यापार करते हैं, इसलिए गल्फ व्यापारिक रूप से भारत के लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है। इसी प्रकार से सऊदी अरब की तरह ही अगर हम बात करें तो बात आती है कतर की। भारत कतर के साथ 15 बिलियन डॉलर का व्यापार करता है। 15 बिलियन डॉलर का हम लोग व्यापार करते हैं किसके साथ में? कतर के साथ में। तो ये तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आप सभी साथियों को यहां पर पता होना चाहिए। क्लियर है? उम्मीद है कि सभी साथियों को यह बात अच्छे से समझ में आ गई हो। मैंने तीन मेजर मेजर पॉइंट यहां पर बता दिए। अब आगे बढ़ते हैं। आपको ऑयल एंड गैस का पॉइंट समझ में आ गया होगा, आपको ट्रेड का पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब तीसरे पॉइंट पर बढ़ रहे हैं, दैट इज एनआरआई। अब मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूं। अब यहां पर ना भारतीय कामगारों और एनआरआईज के बारे में कुछ बातें बताता हूं। भारत से विदेशों में काम करने गए लोग जिनके पास भारतीय नागरिकता है, उनकी संख्या भारतीय विदेश मंत्रालय के अनुसार 13.4 मिलियन है। ध्यान से सुनिएगा, ये जितने भी मैं फैक्ट दे रहा हूं आप इनको किसी भी आंसर में चिपका के आ सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो मैं आपको दे रहा हूं, आप इनको प्लीज नोट करते चलिए। फिर से मैं आपके सामने क्या फैक्ट साझा कर रहा हूं, फिर से सुनिए। भारतीय विदेश मंत्रालय के अनुसार भारतीय नागरिकता वाले लोग, ध्यान से सुनना, फिर से इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है। मान लो मैं इंडिया की सिटीजनशिप रखता हूं और मैं दुबई में जाके नौकरी करने लग जाऊं, तो मेरे पास सिटीजनशिप यहां की है, वहां का मैंने वर्किंग वीजा लिया हुआ है और मैं वहां पे नौकरी कर रहा हूं, है ना। ऐसे लोगों की संख्या जो बाहर गए हुए हैं, विदेश मंत्रालय के अनुसार इनकी संख्या 13.4 मिलियन है।
मिलियन का मतलब होता है 10 लाख, इसका मतलब 1.34 करोड़ भारतीय बाहर नौकरी करते हैं, ठीक है। अच्छा, लेकिन भारत से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो पहले यहां से छोड़ करके विदेशों में चले गए, वहां की नागरिकता ले ली, ठीक है, यानी कि वो मूल रूप से तो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन थे, पीओआई थे, लेकिन उन्होंने दूसरे देश की नागरिकता ले ली। ऐसे देशों की संख्या, ऐसे लोगों की संख्या मिला ली जाए तो भारतीय मूल के जो लोग भारत से बाहर नौकरी कर रहे हैं इनकी संख्या 32 मिलियन है। कितनी है? 32 मिलियन, ठीक है, यानी 13.4 मिलियन तो सिटीजनशिप वाले लोग हैं। यदि मैं इनके साथ में उन लोगों को भी मिला दूं जिन्होंने दूसरे देश की नागरिकता ले ली है, तो कुल भारतीय मूल के लोग 32 मिलियन प्राप्त होते हैं जो कि बाहर देश के बाहर नौकरी कर रहे हैं। अब आप पूछेंगे ये बात क्यों बता रहे हो? बताते हैं। इस बात को तो हटा दो क्योंकि सिटीजनशिप ले ही ली दूसरे देश की, फिलहाल के लिए इसे कंसीडर नहीं करते। हम पहले इस नंबर को कंसीडर करते हैं जिससे आपका एकदम आंखें रात को खुल जाएंगी, नींद उड़ जाएगी। आपको जान के आश्चर्य होगा, इन 13.4 मिलियन लोगों में से जो भारत से बाहर जाके दुनिया के देशों में नौकरी कर रहे हैं, आपको जानकर आश्चर्य होगा 7 मिलियन लोग, 7 मिलियन यानी 70 लाख लोग तो केवल 3 देशों में रह रहे हैं। कौन से कौन से देश में? यूएई, सऊदी अरब। यूएई के अंदर रहने वाले लोगों की संख्या है 3.4 मिलियन, सऊदी अरब में रहने वाले लोगों की संख्या है 2.6 मिलियन, और मेरे प्यारे साथियों तीसरा जो देश है दैट इज कुवैत. कुवैत में रहने वाले भारतीयों की संख्या 1.03 मिलियन। आप इससे अंदाजा लगाइए 7 मिलियन तो केवल गल्फ में रह रहे हैं। आप सोचकर देखिए जितने भारतीय बाहर रहते हैं उनमें से आधे तो केवल इन 3 देश में रह रहे हैं। एक और सरप्राइजिंग फैक्ट बताता हूं, यूएई की जो कुल पॉपुलेशन है उसमें 35% के आसपास हिस्सेदारी इंडियंस की है, यानी वहां की जो मूल पॉपुलेशन है वो बहुत ज्यादा कम है, यानी इस प्रकार से समझिए कि वो 20-22% के भी आसपास नहीं है। भारतीय लोगों की संख्या वहां 34 लाख है, 1 करोड़ के तो कुल पॉपुलेशन है। आगे बात समझ में? यह फैक्ट इसलिए आपके लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है, इतनी बड़ी मात्रा में लोग बाहर रहते हैं। अब भारत के लोग बाहर रहते हैं तो इनकी चिंता करना आपका काम बनता है, इन लोगों की प्रतिक्रिया देखना आपका काम बनता है, क्योंकि इतनी बड़ी मात्रा में हमारे भाई बहन बाहर नौकरी कर रहे हैं, उनके साथ कुछ भी गलत व्यवहार या दुर्व्यवहार ना हो, इसलिए जरूरी बनता है कि हम गल्फ के साथ में मित्रतापूर्वक व्यवहार रखें, क्योंकि हमारे अपने लोग वहां नौकरी कर रहे हैं। अच्छा, अब एक स्वार्थ की बात बताता हूं जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि यह कितना मायने रखता है। 2020 का आंकड़ा है कि जो भारत के बाहर नौकरी करने गए हुए लोग बाग हैं, उन्होंने भारत में कितना पैसा वापस भेजा? यानी कि अगर हम ये पूछें कि बेटा विदेश कमाने गया, उसने विदेश में ही घर गाड़ी खरीद ली या अपने मां बाप के पास घर में पैसा भेजा, तो आपको जानकर आश्चर्य होगा, वर्ल्ड बैंक का 2020 का डेटा है जो मैं आपसे साझा कर रहा हूं। वर्ल्ड बैंक के डेटा के अनुसार भारतीय लोगों के द्वारा, जो विदेशों में रह रहे लोग हैं उनके द्वारा इंडिया में भेजा गया जो पैसा है वो तिरासी पॉइंट एक पांच बिलियन डॉलर है। ये वर्ल्ड बैंक का 2020 का डेटा है। दोबारा सुन लीजिए कितना डेटा बताया मैंने आपको, इट इज 83 बिलियन डॉलर। यदि मैं नंबर्स की अगर हम बात करें तो इट इज 83 बिलियन डॉलर जो कि किसके द्वारा भेजा गया, भारतीयों के द्वारा अपने घर भेजा गया। साथियों, हमारे बाद जो नंबर दो पर आता है ना, दुनिया में विदेशी संप्रेषित धनों में भारत नंबर वन आता है, भारतीयों ने सबसे ज्यादा भर धन भेजा। नंबर दो पर मैक्सिको आता है और उसने बयालीस मिलियन डॉलर, बयासी बिलियन, बयालीस बिलियन डॉलर पैसा भेजा, यानी कि हम से जस्ट आधा। जो सेकंड नंबर पर भी है ना, हमसे वो इतना पीछे है। अब आप कॉमन सेंस लगाओ कि ये जो हमारे पास में धन कमाकर भेजा, इस धन में गल्फ से कितना पैसा आया, बताऊं मैं आपको। साथियों, भारत सरकार का 2016-17 का डेटा है जिसमें यह कहा गया कि हम जितना भी विदेशी संप्रेषित धन प्राप्त करते हैं, अंग्रेजी में इसे रेमिटेंसेस कहते हैं, फॉरेन रेमिटेंसेस, उसका आधा यानी कि 50%, यानी कि यदि ये 83 है तो लगभग 40 बिलियन डॉलर हमें गल्फ से प्राप्त होता है। क्या आप सभी को मेरी बात समझ में आ रही है? यानी 50% ऑफ इट हमें गल्फ कंट्रीज से प्राप्त होता है। अब आप मुझे बताइए कि गल्फ भारत के लिए कितना मायने रखता है, क्या आपको यह बात समझ में आई? चार बड़े बड़े पॉइंट्स के माध्यम से मैंने समझाने का एक प्रयास किया। ये जो मैंने पेज लिखा है ये अपने आप में नॉलेज रिच है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें। हालांकि ये सारी पीडीएफ वगैरह मैं आपके साथ मेरे टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा। तो number one oil and gas के केस में, नंबर दो ट्रेड के केस में, नंबर तीन एनआरआईज के केस में और भारतीय कामगार के केस में और संप्रेषित धन के केस में। अगर आपको यह जानकारी समझ में आ गई हो तो एक बार जल्दी से थम्स अप कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी साथियों के साथ सेशन को शेयर कर देना। मुझे उम्मीद है कि आपको गल्फ का भारत के लिए क्या महत्व है ये एक ही बार में क्लियर हो गया होगा, भारत क्यों मायने देता है। ठीक है, अगर हो गया हो तो एक बार जल्दी से एक बार जल्दी से हमें वो कर दीजिए। ठीक है, चलिए, तो यहां पर आप देख लीजिए कि कुवैत के अंदर भारतीय सामान का विरोध हो रहा है, भारतीय प्रोडक्ट्स को स्टोर्स से हटाया जा रहा है। यह कहा जा रहा है कि नहीं, इंडिया के लोगों के द्वारा इस्लाम के विरोध में जो बयान दिया गया या इंडिया के अंदर जो नुपुर शर्मा के द्वारा बयान दिया गया, वो भारत विरोध, वो मतलब इस्लामोफोबिक है, यानी कि यह दर्शाता है कि वो इस्लाम के खिलाफ नफरत फैलाने वाला है। इसलिए हम अपने यहां पर एक विरोध के रूप में भारतीय सामान का बॉयकॉट करना चाहते हैं ताकि दुनिया को पता चले या फिर भारत को पता चले कि हमें कितना बुरा लगा। ठीक है, तो ये सारी बातें यहां पर हैं। ठीक है, तो गल्फ का क्या मैटर है ये मैंने आपको बता दिया, गल्फ कितना महत्वपूर्ण है ये सारी जानकारी मैंने आपको लिखित में यहां पर दे दी है। जो भी बातें मैंने बोली यहां पर उनका प्रेजेंटेशन प्रॉपर तरीके से स्लाइड्स के अंदर लिखित में आपको दे दिया गया है। क्लियर? अच्छा, अब इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्या भारत सरकार गल्फ के साथ दोस्ती रखती है या दुश्मनी रखती है। मैं आपको नंबर ऑफ अवार्ड्स दिखाता हूं, पहले इन तस्वीरों को अच्छे से देखिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनकी वर्तमान में सरकार है, जिनके प्रवक्ता के द्वारा बयान जिसकी निंदा सब जगह हुई, उनको गल्फ से कितना सम्मान मिला वो आप इन तस्वीरों से देख सकते हैं। एक बार के लिए जरा आप इसे देखिए। Order of Abdullah Aziz Al Said, ये हाईएस्ट ऑनर ऑफ अवार्ड है जो सऊदी अरब के द्वारा नरेंद्र मोदी जी को 2016 में दिया गया। ऐसे ही ऑर्डर ऑफ गाजी अमीर अमरुल्ला खान, ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो कि प्रदान किया गया अफगानिस्तान के द्वारा। इसी प्रकार से Grand Collar of State of Palestine award, ये फिलिस्तीन का सबसे बड़ा अवार्ड है जो प्रधानमंत्री को दिया गया। ऑर्डर ऑफ जायद अवार्ड, ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है यूएई का जो प्रधानमंत्री को दिया गया। Order of Distinguished Rule of Nishad Izzuddin पुरस्कार, ये मालदीव्स का सबसे बड़ा पुरस्कार है जो प्रधानमंत्री को दिया गया। ये क्यों बता रहा हूं, ये सारे मुस्लिम देश हैं जिन्होंने भारतीय प्रधानमंत्री की मित्रता की तारीफ की या उनको रिकॉग्नाइज किया। ऐसे ही King Hamad Order of Renaissance, ये बहरीन का सर्वोच्च पुरस्कार है जो कि दिया गया है। यानी एक प्रकार से आप यूं समझिए कि हमारे जो रिश्ते हैं वो गल्फ देशों के साथ बहुत मित्रतावत हैं और हम उनके साथ की मित्रता को उनके इन अवार्ड्स के माध्यम से, उनकी पहचान के माध्यम से देख सकते हैं। यही कारण है कि भारत गल्फ देशों के साथ कोई भी नाराजगी या कोई भी रिश्तों में तल्खी नहीं चाहता है। उम्मीद है आप सभी साथियों को यह बात प्रॉपर तरीके से समझ में आ गई हो, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े साथियों, उम्मीद है आपको यह प्रॉपर तरीके से सवाल क्लियर हो गया हो। निवेदन आप सबसे इतना ही है कि सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहिएगा, सेशन को ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करिए, वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी मत करिए। आगे बढ़िए। हाँ जी, आप सबको एक बात तो बहुत अच्छे से पता होगी कि भारत सरकार लंबे समय से आत्मनिर्भर भारत और वो भी डिफेंस सेक्टर में लाने का प्रयास कर रही है।
ऐसी ही स्थिति में भारत के रक्षा मंत्रालय के द्वारा छिहत्तर हजार करोड़ के, लगभग छिहत्तर हजार करोड़ के ऑर्डर्स, ऑर्डर्स का मतलब एक प्रकार से अप्रूवल दे दिया है सेना के आधुनिकीकरण पर खर्च करने के लिए। कितना? 76,000 करोड़ रुपए का हम लोगों ने सेना के मॉडर्नाइजेशन के बजट की अप्रूवल दे दी है। किसने दिया? डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने। ये डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल क्या होती है, किस प्रकार काम करती है, हम इन पैसे का उपयोग कहां कहां करेंगे, सेना के अंदर मॉडर्नाइजेशन कहां होगा, यह आज के session में आपको पता चल जाएगा। आइए जानते हैं। डिफेंस मिनिस्ट्री ने हाल ही में इतना प्रोजेक्ट अप्रूव किया, ये मैंने आपको यहां पर तथ्यात्मक रूप से दिखाने का प्रयास कर दिया है, आप इसे देख सकते हैं, ठीक है ना। ये प्रोजेक्ट हमारे द्वारा छिहत्तर हजार तीन सौ नब्बे करोड़ का मिलिट्री इक्विपमेंट की खरीद के लिए डोमेस्टिक इंडस्ट्री से। अब यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अक्सर हम ये मानते हैं कि भारत सरकार केवल कहती ही कहती है, करती नहीं है, क्योंकि हम लोग खरीदते तो विदेशों से ही सामान है। अगर आप ये न्यूज ध्यान से पढ़ें तो आपको अचानक बहुत सी बातें दिख जाएंगी। न्यूज में है कि हमने इतना मिलिट्री इक्विपमेंट खरीदने का बजट पास किया है। यहां पर जरा देखिए, प्रक्योर्ड का मतलब होता है खरीदना, फ्रॉम डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज। ये तथ्य आपके लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है, यानी हम स्वदेशी उद्योगों से इतने का माल खरीदेंगे अपनी सेना के लिए। आप सभी को मालूम होगा, हर बार हर साल हम आप लोगों को सिपरी की रिपोर्ट पढ़ा देते हैं, Stockholm Institute of Peace Research की बातें पढ़ा देते हैं और कह देते हैं कि देखिए भारत टॉप थ्री हथियार आयातक देशों में है, सेना पर खर्च करने वाले देशों में है, और ऐसी स्थिति के अंदर भारत के द्वारा इतना माल रशिया से परचेज किया गया, इतना अमेरिका से, इतना फ्रांस से, इतना इजराइल से, हम हर बार आंकड़े दे देते हैं। लेकिन वर्तमान में सरकार ने अपनी नीति बदली और कहा कि सैन्य क्षेत्र में अगर हमें कुछ भी परचेज करना है तो हमें स्वदेशी परचेज करना है। स्वदेशी का मतलब यह नहीं है कि हमारी कंपनी ही सारा माल बनाए, हमारा अर्थ यह है कि यदि आपको भी माल बेचना है तो हमारे देश में आकर के उसका निर्माण करिए, क्योंकि हम इतनी बड़ी मात्रा के अंदर हमारा प्रोडक्ट प्रोक्योर करते हैं। यदि आपको कोई भी वेपन हमें बेचना है तो उसका निर्माण भारत में आकर करिए, भारत में इंडस्ट्री लगाइए और उस इंडस्ट्री के अंदर भारतीय लोगों को रोजगार दीजिए, भारतीय वैज्ञानिकों को सिखाइए कि यह आफ्टर ऑल कैसे बनकर आया, ताकि भविष्य में भारत भी इस क्षेत्र में आत्मनिर्भर हो सके। यही कारण है कि भारत ने दो डिफेंस कॉरिडोर का निर्माण किया। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, एक तो उत्तर प्रदेश में है, दूसरा डिफेंस कॉरिडोर भारत ने कहां बनाया है। जिन डिफेंस कॉरिडोर के अंदर रक्षा के क्षेत्र में काम करने वाली कंपनीज अपनी फैक्ट्री स्थापित करेंगी। उम्मीद है आप सभी को यह बात प्रॉपर तरीके से समझ में आ रही हो। तो हम लोग जो सेल्फ रिलायंस चाहते हैं, यानी आत्मनिर्भर भारत चाहते हैं, उसके लिए छिहत्तर हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए का बजट हमने अप्रूव कर दिया है।
किसने किया है यह काम? तो मेरे प्यारे साथियों, ये वाला काम भारत के अंदर डीएसी ने, यानी डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने, जो कि रक्षा मंत्रालय के साथ मिलकर कार्य करती है, उसके द्वारा यह कार्य किया गया है। देखिए, यह प्रश्न परीक्षाओं में पूछा जा सकता है, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल क्या होती है, मैं आपको विशेष रूप से बताऊंगा। पहली चीज आपसे पेपर में जो पूछी जा सकती है वन डे एग्जामिनेशन में, रक्षा खरीद जो काउंसिल है या जो परिषद है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? बच्चे भावनाओं में बह जाते हैं और आंसर में प्रधानमंत्री लिखाते हैं या फिर राष्ट्रपति लिखाते हैं, क्योंकि सेना का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति प्रतीत होता है और जब पैसे की बात हो तो लगता है प्रधानमंत्री के पास ताकत है। याद रखिएगा, defence acquisition council is headed by defence minister. यहां पर यह इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको याद रखनी चाहिए। देश के अंदर रक्षा खरीद में रक्षा मंत्रालय का महत्वपूर्ण योगदान होता है, यह आपको यहां पर पता होना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, अब सवाल बनता है, हम लोग ये जो खरीद कर रहे हैं ये केवल एयरफोर्स के लिए है, केवल आर्मी? बिल्कुल सही आंसर दिया बच्चों ने, तमिलनाडु के अंदर है, पहला यूपी में, दूसरा तमिलनाडु के अंदर। बहुत बढ़िया, यानी मेरी क्लास के अंदर जो विद्यार्थी बैठते हैं वो प्रॉपर तरीके से पढ़े लिखे विद्यार्थी हैं, उन्हें सारी जानकारियां हैं। तो मेरे प्यारे साथियों ध्यान से सुनिएगा, सेना के जो तीन ऑप्शंस हैं, विशेष रूप से आप इस प्रकार से समझिए, हम आर्मी, नेवी और एयरफोर्स की बात करते हैं, लेकिन कोस्ट गार्ड को भी काउंट करिएगा, यानी कोस्ट गार्ड को भूल ना जाइएगा। तो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के साथ साथ कोस्ट गार्ड को ध्यान में रखते हुए इन सबके लिए पैसे अलॉट हुए हैं। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं, नेवी को क्या दिया गया। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने हमारी नेवी को नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स, जिनको कि लगभग छत्तीस हजार करोड़ में बनाया जाएगा, इतना पैसा अलाउ किया है। ये क्या मतलब हुआ, कॉर्वेट्स होते क्या हैं? असल में कॉर्वेट्स को आप एक प्रकार से यह समझिए, जैसे ये जो आपको शिप दिख रहा है, इस शिप को अगर ध्यान से देखें तो ये अपने आप में एक युद्धपोत जैसा दिखाई पड़ता है। युद्धपोत का मतलब जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर जहाज होते हैं वैसा दिखाई पड़ता है, लेकिन कॉर्वेट्स जो हैं ये सामान्यतया छोटी साइज के युद्धपोत होते हैं, यानी कि इनके ऊपर डेक पोर्ट तो होता है, लेकिन यहां पर इतना ही छोटा डेक होता है कि कोई हेलीकॉप्टर उतर सके। इसका मतलब यह नहीं है कि आईएनएस विक्रमादित्य की तरह यहां पर सुखोई उतर जाए, मतलब यह है कि आप लोग ये समझकर चलिए कि हम लोग ये छोटे छोटे युद्ध, कॉर्वेट्स का मतलब समझिए युद्धपोत हैं, लेकिन साइज में छोटे युद्धपोत हैं जो कि हमारे बड़े क्षेत्र को कवर करने में तेज गति के चलते हुए हमारी सेना की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकते हैं। ये छत्तीस हजार करोड़ में बनने का हमने निर्णय लिया है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट जनरेशन कॉर्वेट्स हम बनाएंगे। नेक्स्ट जनरेशन का मतलब है कि इनकी सुरक्षा थोड़ी और उन्नत किस्म की होगी। उन्नत किस्म का मतलब यह हुआ इनमें ऐसी तकनीकें होंगी कि दुश्मन को दूर से ही पहचान सके, उन्नत किस्म के हथियार इनके साथ लगे होंगे, बढ़िया रडार इनके साथ लगे होंगे, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का उपयोग इनमें होगा और ये देश की सुरक्षा में आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ये तो हुआ पहला कार्य। इसकी मदद से हम करेंगे क्या? इसकी मदद से हम सागर करेंगे। सागर क्या है? Security and growth for all in the region, यानी कि जो इंडियन ओशन के अंदर जितने भी देश हैं हम उनकी सुरक्षा सुनिश्चित कर पाए, इस इनिशिएटिव के साथ हम अपनी नेवी को यह जिम्मेदारी सौंप रहे हैं, ठीक है।
जनरली जो कॉर्वेट्स होते हैं इनकी लंबाई 120 मीटर से ज्यादा नहीं होती है और इनकी लंबाई जब ज्यादा नहीं होती है तो इनका जो काम होता है मेजरली मैंने वो आपको बता दिया। इनके ऊपर लगभग 21 ऑफिसर, 127, 137 के आसपास सेलर्स इसके ऊपर रहते हैं, ठीक है ना। इनके ऊपर क्या क्या होता है तो वो यहां पर देख लीजिए, torpedo decoy, torpedo, hull mounted sonar, active towed array sonar, ये सब चीजें इनके ऊपर लगी होती हैं। दूसरी जो चीज दी गई है डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा, वो दी गई है एयरफोर्स को। हमारे जितने भी करोड़ का बजट बना उसमें से तीस हजार करोड़ तो कौन ले गई, नेवी ले गई। अब उसके बाद एयरफोर्स के पास चलिए। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने प्रपल्शन, यहां पर ये देखिए, proportional for the manufacturer of Dornier aircraft and Sukhoi 30 MKI aero engines by Hindustan Aeronautic Limited को हमने ये काम दिया है। आपको मालूम होगा मेरे द्वारा एक न्यूज आप लोगों के लिए पढ़ाई गई थी, मैं आपको दिखाता हूं, जरा इधर की तरफ देखिए। दो बातें यहां पर ध्यान से देखिएगा, एक है सुखोई 30 एमकेआई और दूसरी है मेड इन इंडिया डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट। ये दो चीजें मैंने आप लोगों को बताई हैं, इन चीजों के लिए भारत के द्वारा पैसे दिए गए हैं। एक बार के लिए जरा न्यूज पढ़िए, मेरे द्वारा आप लोगों को पढ़ाई गई थी एक महीने पहले। भारत ने अपने ही द्वारा अपना एक स्वदेशी विमान डॉर्नियर 228 निर्मित किया था। मैंने आज से एक महीने पहले आपको यह न्यूज पढ़ाई थी जिसमें मैंने बताया था कि भारत का स्वदेशी विमान डॉर्नियर 228 ने उड़ान भरते ही इतिहास रच दिया, क्योंकि भारत के द्वारा खुद से विकसित किया गया यह डॉर्नियर 228 विमान था, जो कि एक प्रकार से भारतीय जो वीवीआईपीज हैं उनको ले जाने के लिए काम का हो सकता है। इसमें 17 पैसेंजर्स भेज सकते हैं। एक प्रकार से यह हमारा खुद के द्वारा विकसित किया हुआ एक ऐसा जहाज है जिसको कि डिफिकल्ट टेरेन में भी उतारा जा सकता है, नॉर्थ ईस्ट में भी इसका उपयोग लिया जा सकता है। तो यहां पर ध्यान से सुन लीजिएगा, भारत सरकार के द्वारा जो पैसा दिया गया है वो किन चीजों के लिए दिया गया है। एक तो दिया गया है डॉर्नियर एयरक्राफ्ट के लिए, देखिए ध्यान से समझिएगा, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट क्या है बता दिया। डॉर्नियर एयरक्राफ्ट के बारे में महीने भर पहले मैंने न्यूज पढ़ाई थी, वो बता दी। यानी कि भारत ने जैसे ही इसके बारे में दिखाया करके कारनामा, भारत सरकार तुरंत खुश हुई और इसके ऑर्डर पकड़ा दी कि एक काम करिए, बनाइए डॉर्नियर एयरक्राफ्ट बनाइए, आपको भी पैसा मिल जाएगा। यानी कि हमने जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के अंदर डॉर्नियर दिखा देखा है, ये महीने भर पहले ही तो अपनी उड़ान सक्सेसफुल करके दिखाया है, इसको बनने का भी ऑर्डर मिल गया है। दूसरा है सुखोई 30 एमकेआई, जिसमें एरो इंजन्स लगने हैं, इंडिजनाइजेशन होना है। यहां पर देखिए एचएएल के द्वारा हम लोग यहां पर चाहते हैं कि इसमें स्वदेशीकरण हो, तो आप पढ़िए, मैंने आपको थोड़ी दिन पहले पढ़ाया था। यहां पर देखिए सुखोई 30 एमकेआई, मैंने बताया था कि रूस यूक्रेन युद्ध से भारतीय वायुसेना को नुकसान हुआ है। क्या नुकसान हुआ है कि हमारे जो सुखोई 30 एमकेआई थे उनके अंदर कुछ चीजें अपडेट होनी थी, वो हम कर नहीं पाए। ये मैंने चार हफ्ते पहले पढ़ाया था।
ऐसे मैंने दो महीने पहले पढ़ाया था कि हम 12 सुखोई 30 एमकेआई और परचेज करना चाहते थे, लेकिन वो अभी अटका हुआ चल रहा है। हमने इस काम के लिए बजट निकाल दिया है। हमारे सुखोई के अंदर जो भी सुधार कार्य देश में होते हैं उनके लिए बजट अलग से निकाल दिया गया है। जो भी चीजें न्यूज में चलती हैं भारत सरकार के द्वारा उन पर कार्रवाई हो चुकी है। हमने भी आपको पढ़ाया है, इससे यह प्रतीत होता है कि हम आपको अप टू डेट रखते हैं हर चीज में। हमने जो भी चीजें आपको पढ़ाई उनका रिलेवेंस आप अपने न्यूज के अंदर देख सकते हैं। यह हमारी टीम का हमारे द्वारा किया गया एक सार्थक प्रयास है। तो इंडियन आर्मी के लिए फिर क्या मिला? तो देखिए, इंडियन नेवी के लिए कॉर्वेट्स हो गया, इंडियन एयरफोर्स के लिए हमने आपको बता दिया डॉर्नियर हो गया और सुखोई 30 एमकेआई के अंदर इंडिजनाइजेशन हो गया। अब चलते हैं आर्मी के पास में। अब आर्मी के पास आइए साथियों, इंडियन आर्मी को डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा rough terrain fork lift truck, truck जो रफ टेरेन के अंदर चलते हैं ना, आपने देखा होगा ना आर्मी के पास जो ट्रक चलने के लिए होते हैं बड़े बड़े पहियों वाले, जो कि किसी भी प्रकार के जगह पर उतार दीजिए बिना अटके बिना रुके चल सके, उस प्रकार के ट्रक। साथ में ब्रिज लेइंग ट्रक, यानी कि जो वो ले जा सके अपने साथ में पुल को ले जा सके ऐसे ट्रक, यानी कि ब्रिज लेइंग ट्रक। तीसरा तीसरा इसके साथ में जो दिया गया है वो क्या है, इधर देखिएगा, ब्रिज लेइंग ट्रक। तीसरा है व्हील्ड आर्मर फ्रिगेट व्हीकल, यानी कि एक प्रकार से जो आर्मर्ड होता है ना, आर्मर्ड का मतलब क्या होता है, जितनी मुझे जानकारी है कि जो पैदल सेना होती है उसके बाद चलने वाली वो सेना जो मिसाइलों का उपयोग करती है या फिर तोप गोले का उपयोग करती है, उसके लिए व्हीकल्स, साथ में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स के लिए व्हीकल्स, वेपन लोकेटिंग रडार के लिए पैसे, इन सब के लिए भारत सरकार के द्वारा पैसा अलाउड कर दिया गया है। तीसरा किसके लिए हो गया? आर्मी के लिए। तो तीनों चीजें समझ में आ गई। मैंने आपसे कहा था शुरुआत में कोस्ट गार्ड के लिए भी याद रखिएगा। तो कोस्ट गार्ड के लिए क्या किया गया है? डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन किया जा रहा है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब क्या हो रहा है? इसके अंदर हम लोग जो हमारे कोस्ट गार्ड हैं उनका डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं, उनकी सारी चीजें लॉजिस्टिक, ऑपरेशन, फाइनेंस, एचआर, इन सब के लिए जो डिजिटल कैटेगरी है उसके माध्यम से सारी सुविधाएं पहुंच जाएं, ऐसा प्रयास उनके लिए किया जा रहा है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोगों को डीएसी के द्वारा किया गया कार्य समझ में आ गया होगा। अब यह सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डीएसी आफ्टर ऑल होती क्या है, डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल होती क्या है। भारत के अंदर रक्षा क्षेत्र में सबसे ज्यादा निर्णय लेने के लिए जो सक्षम इकाई है या काउंसिल है, उसे आप हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी को डीएसी के नाम से जानते हैं।
यह क्वेश्चन बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है कि डीएसी की अध्यक्षता कौन करता है, तो आंसर है कि देश का रक्षा मंत्री इसकी अध्यक्षता करता है। ठीक है, इसका निर्माण कब हुआ था? तो भारत के अंदर 2001 में डीएसी का निर्माण किया गया आफ्टर कारगिल वॉर। जब कारगिल वॉर संपन्न हुआ उसके बाद में इसकी जरूरत पड़ी कि हमारे पास एक ऐसी काउंसिल होनी चाहिए जो इस प्रकार के निर्णय लेने में कामयाब हो। डीएसी किस किस चीज से मिलकर बनी होती है? तो इसमें होता है defence defence production board, defence procurement board, procurement का मतलब होता है खरीद करने वाला, defence research and development board, तीन प्रकार के बोर्ड से मिलकर के यह बना होता है। जो प्रोक्योरमेंट बोर्ड है, जो खरीद का काम करता है, उसमें एक्विजिशन विंग होती है, उसमें डीजी एक्विजिशन नाम से एक पद भी होता है। एक्विजिशन विंग का मतलब क्या होता है? जो अधिग्रहण करती है। जो डीजी एक्विजिशन है उसके पास फिर ये आगे का संरचना है जो आपको पता नहीं होनी चाहिए, केवल आपको इतना ही पता होना चाहिए कि सबसे बड़ी जो बॉडी है वो डीएसी है, ये आपको पता होनी चाहिए। ठीक है ना। उम्मीद है कि आपको यह जानकारी भी प्रॉपर तरीके से समझ में आ गई होगी। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी जानकारियां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि सेशन को लाइक शेयर करते रहिए, ज्यादा से ज्यादा मात्रा में शेयर करिए। और जितने भी विद्यार्थी इस समय उपस्थित हैं क्लास में, जितने बच्चे लाइव हैं उससे आधे बच्चों ने लाइक किया हुआ है। लाइक करते रहिए भाई, ताकि हमारे वीडियो जो है वो एटलीस्ट आपकी रिकमेंडेशंस में तो आ जाएं। यानी कि जो मेहनत हमने ओरिजिनली आपके लिए की है, इतना गला फाड़ करके इतनी रात को जब चिल्ला रहे हैं, तो कम से कम इस चीज का तो हमें एडवांटेज दे दीजिए भाई। चलें आगे, आगे बढ़ते हैं, बढ़ते हैं आगे मेरे प्यारे साथियों। भारत के अंदर रिसेंटली एक और कारनामा हुआ। देखिए, हर सवाल अपने आप में बहुत ज्यादा मायने रखता है और यह सवाल मानकर चलिए कि इस बार जो प्रीलिम्स दिए हुए बच्चे हैं वो मेंस की तैयारी में ड्रोन डिलीवरी सिस्टम तैयार करके चलिएगा। और अगर क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आता तो इनडायरेक्टली, चाहे फिर वो डिजास्टर मैनेजमेंट हो, चाहे फिर वो रक्षा का क्षेत्र हो, चाहे फिर वो इंटरनेशनल रिलेशन का क्षेत्र हो, जहां तहां देखो वहां ड्रोन जरूर घुसा के आ जाना। यानी आपके आंसर में ड्रोन की जरूरत बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए मैं ड्रोन को अपने भी क्वेश्चन के अंदर घुसा के ले आया हूं, क्योंकि भविष्य जो है वो ड्रोन डिलीवरी सिस्टम का है। ड्रोन डिलीवरी सिस्टम क्या, वर्तमान में जो एविएशन मिनिस्टर के रूप में ड्रोन का कार्यभार संभाल रहे हैं वो है ज्योतिरादित्य सिंधिया, और उनका विजन है कि जिस प्रकार से आज जमीन पर ओला और उबर जैसी कारें चलती हैं, भविष्य में हवा के अंदर ऐसे ही ड्रोन चले और वो अपने साथ में सवारियों को लेकर के उड़ें। यानी भारत जिस तरफ बढ़ रहा है, और ये ज्यादा दूर नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार के प्रयोग हो रहे हैं, आज जो मैं न्यूज आपको पढ़ाने जा रहा हूं वो अपने आप में इन्हीं चीजों की बानगी है। हाल ही में इंडियन पोस्ट यानी कि जो भारतीय डाक है, उसने गुजरात के कच्छ में एक ऐसा ही कारनामा करके दिखाया है। क्या कारनामा करके दिखाया है? इंडियन पोस्ट के द्वारा हाल ही में एक पायलट प्रोजेक्ट रन करके देखा गया।
डाक यानी कि पोस्ट को डिलीवर किया गया। कहां पर? गुजरात के कच्छ क्षेत्र के अंदर डिलीवर किया गया ड्रोन के माध्यम से, और वो भी भारतीय डाक ने किया था। किस ड्रोन के माध्यम से किया? तो उसका नाम था, मैंने ये अलग से इसलिए लिख लिया है ताकि आप इसे याद कर लीजिएगा, भविष्य में हो सकता है कि आपसे फुल फॉर्म के अंदर ये टर्म पूछ लिया जाए। ईवी टोल, ये याद कर लीजिएगा, पेपर में पूछा जा सकता है। ईवी टोल का मतलब क्या है, यानी ये ड्रोन का प्रकार है। ईवी टोल ड्रोन कौन से ड्रोन होते हैं? जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चलते हैं, यानी बिजली से चार्ज होके चलते हैं। इनकी सबसे बड़ी खासियत होती है कि ये वर्टिकल टेक ऑफ कर सकते हैं, यानी कि सीधे सीधे खड़े ही ऊपर उठ गए और वर्टिकल ही लैंडिंग कर सकते हैं। ये डिफरेंट क्यों है? क्योंकि मेरे प्यारे साथियों, जितनी भी प्रकार की फ्लाइट्स या तेज चलने वाले जो वाहन होते हैं, चाहे एयरक्राफ्ट्स हों, उन्हें अपने लिए स्पीड बनाने के लिए रनवे पर दौड़ना जरूरी होता है। जितने भी प्रकार के ड्रोन्स आप लोग और भी दुनिया में उड़ते हुए देखते हैं, विशेष रूप से ईरान इजराइल वाले जो ड्रोन उड़ते हुए देखते हैं, उन्हें रनवे की जरूरत होती है, यानी वो दौड़ करके ऊंचाई पकड़ते हैं। लेकिन जिन ड्रोन की हम चर्चा कर रहे हैं वो ईवी टोल ड्रोन है, जो कि इलेक्ट्रिकली वर्टिकल टेक ऑफ करते हैं। जैसे हेलीकॉप्टर करता है, ये वैसे टेक ऑफ करने में माहिर हैं, यानी कि ये जमीन से सीधा लिफ्ट किए और जहां जगह मिली वहीं पर जाकर के ये बैठ गए। तो इसलिए ईवी टोल प्रकार के ड्रोन को आप याद रखिएगा। तो सुनिए क्या हुआ, हाल ही में कच्छ रीजन के अंदर, गुजरात के अंदर 46 किलोमीटर तक की डिस्टेंस पर 30 मिनट के भीतर सामान डिलीवर किया इंडियन पोस्ट ने। इंडियन पोस्ट ने ड्रोन नहीं चलाया। इंडियन पोस्ट के साथ गुड़गांव जो है, गुरुग्राम जो है, वहां की एक स्टार्टअप कंपनी थी जिसका नाम था टेक ईगल। उस टेक ईगल कंपनी ने इंडियन पोस्ट के साथ मिलकर के एक डाक यानी एक पार्सल की डिलीवरी करवा करके दिखाई और जानकारी इस प्रकार से निकलकर आई कि इस प्रक्रिया के माध्यम से यह प्रोसेस इतना तेज था कि अगर रोड पर से इसको चलाया जाता तो पांच टाइम तेज अगर रोड पर व्हीकल चलता तो जाकर के यह सामान इतना जल्दी पहुंच पाता। कहने का मतलब यह है कि अभी तक की इंडिया में इतनी दूरी तक ड्रोन के माध्यम से पहुंचाई गई ये पहली खेप है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ड्रोन डिलीवरी इन दिनों स्विगी, जोमेटो ये लोग ट्राई कर रहे हैं, उबर के द्वारा भी ट्राई किया जा रहा है, लेकिन पहली बार इतनी दूरी तक यानी 46 किलोमीटर की दूरी तक सामान डिलीवर करके दिखाया है। यह भारत के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट बनकर दिखाई पड़ रहा है। एक और न्यूज है मेरे पास में ड्रोन से ही संबंधित, उससे पहले टेक ईगल।
के बारे में जान लीजिए कि ये इनका ईवी टोल था। एक और न्यूज है मेरे पास में, मैं आपको वो भी बताता हूं। जो अपना एम्स दिल्ली है ना, उसका ही एक ब्रांच समझ लीजिए, हरियाणा के झज्जर में एम्स झज्जर बना हुआ है। एम्स जितने भी है ना, उनमें से एक जो है वो एम्स झज्जर के अंदर भी बना है। पता है आपको एक इंटरेस्टिंग न्यूज क्या हुई है? एम्स दिल्ली ने एम्स झज्जर के साथ जो डिस्टेंस है उसको हवा में ट्रेवल करने का निर्णय लिया। मतलब यह है, इन दोनों एम्स ने एक दूसरे के साथ एयर कॉरिडोर के माध्यम से ब्लड भेजने का, ब्लड सैंपल्स को एक जगह से दूसरी जगह भेजने का निर्णय लिया है। सब तरफ की परमिशंस मिल चुकी हैं, एविएशन मिनिस्ट्री ने भी अप्रूवल दे दिया है, बस अब पुलिस से अप्रूवल की जरूरत है। जरा सोचकर देखिए, बहुत बार आप लोगों ने कई बार ऐसा सुना होगा कि पुलिस ने एक ग्रीन कॉरिडोर बना करके एंबुलेंस को जाने की जगह दी। जैसे मान लीजिए कि भाई कोई क्रिटिकल केस है, दिल्ली में कोई क्रिटिकल केस है, उसको जयपुर जाना है, या जयपुर में कोई क्रिटिकल केस है उसको अहमदाबाद जाना है, तो पुलिस क्या करती है कि रास्ते में जाम ना लगे इसके लिए एक कॉरिडोर बना देती है। कॉरिडोर का मतलब रास्ते में से सब भीड़ को हटा के साइड में कर देती है और गाड़ी को सीधा सीधा निकाल देती है। विचार करिए कि अगर ऐसा हुआ तो दिल्ली से झज्जर जो कि हरियाणा में है, उसके बीच में ड्रोन, जो भी जरूरत की चीजें हैं, मान लीजिए पेशेंट झज्जर में है और उसे दिल्ली एम्स से कुछ सामान मंगवाना है, आपने ड्रोन भेजा, सामान तुरंत लेकर के हॉस्पिटल में पहुंच गया। ऐसे ही दिल्ली को जरूरत है झज्जर से, झज्जर से सामान लेके आ गया। फिर चाहे भविष्य में तो संभावनाएं अपार हैं, दवाएं हों, ब्लड सैंपल्स हों, इवन ऑर्गन्स हों, उनका भी आप ट्रांसफर कर पाएंगे और एक फिक्स रास्ते में किया जाएगा, इसलिए एयर कॉरिडोर बन पाएगा। यानी कि आप भविष्य की संभावनाओं को यहां पर देख सकते हैं। जब आप भविष्य की संभावनाएं देख रहे हो तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ये बात जो कही गई थी ड्रोन को लेकर के, वो आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने मेंशन किया है कि भारत भविष्य में दुनिया का ड्रोन हब बनेगा, जो कि disaster management, sports, agriculture, defence, इन सब सेक्टर में बहुत ज्यादा यूजफुल होगा। आप और हम में से इनकी तमाम सहायताओं, तमाम खूबियों के बाद जो डर लगने वाली बात है वो केवल इतनी होती है कि सर अगर ये चीज आतंकवादियों के हाथ लग गई तो क्या होगा? सर ये भी तो संभव है कि इस ड्रोन के ऊपर कोई बम लगा करके उड़ा दे और किसी सिक्योर्ड जगह के ऊपर गिरा दे तो क्या होगा? सबसे बड़ी चैलेंज की बात तो यही है, बाकी तो सब सही है। मतलब सर मान लीजिए कोई ड्रोन उड़ा, भारत की संसद के ऊपर जाकर के कोई बम गिराया, सर कोई ड्रोन उड़ा भारत की, मतलब कि कहीं पर भी प्रधानमंत्री आवास के ऊपर बम गिरा के आ गया, जैसा हुआ भी है हाल ही के पंजाब के अंदर जो सेना के क्षेत्र के अंदर गोले गिरे वो ड्रोन से ही गिराए गए थे, ऐसी जानकारी निकल करके आई।
तो इसका उपाय क्या हो? तो ये तो वो वाली बात हो गई कि सर ज्यादा खाना खाने से आदमी पेटू हो जाता है, मोटा हो जाता है। तो बोले क्या? बोले आदमी को भूखा रखो। बोले और? बोले सर वेपन्स जो है ना, वो वेपन्स अपने देश में इतने सारे हैं, अगर वो फट गए तो हमारा देश तबाह हो जाएगा। तो बोले फिर वेपन्स मत रखो। सर आपको पता है न्यूक्लियर वेपन्स है ना, वो न्यूक्लियर वेपन्स दुश्मन के ऊपर चलाने के लिए हैं, लेकिन अगर वो हमारे ऊपर ही फट गए सर हम खत्म हो जाएंगे। सर न्यूक्लियर रिएक्टर्स है ना जो देश के अंदर बिजली उत्पादन कर रहे हैं, अगर उनमें से एक भी न्यूक्लियर रिएक्टर ब्लास्ट हो गया ना तो देश आधा समाप्त हो जाएगा। तो क्या करें, हम उपयोग करना बंद कर दें इस डर से कि भविष्य में ये काम अगर ऐसा हुआ तो ये हो जाएगा। तो इसके हिसाब से तो ये हुआ कि देश तरक्की करना बंद कर दे। साइंस जितना आविष्कार लाती है उतना विनाश भी लाती है, प्रोवाइडेड वो किसके हाथ में है। सुरक्षा एजेंसीज ये सुनिश्चित करेंगी कि इसका दुरुपयोग ना हो। साइंस को तो अपना काम करने दो ना, वो भविष्य की संभावनाओं को लेकर आगे बढ़े। चुनौतियां तो हर चीज में है, चुनौतियां किस चीज में नहीं है। मैं इतनी रात को आपको पढ़ा रहा हूं, मेरा गला दर्द कर रहा है, चुनौती तो ये भी है कि एक दिन मेरी आवाज बंद हो जाएगी, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं अपने काम से विमुख हो जाऊं। मतलब कुल मिलाकर के मुद्दा इतना है कि आप लोगों को सकारात्मकता तलाशनी चाहिए, नकारात्मकता का तो इलाज करने के लिए लोग बैठे हैं ना भाई, ठीक है। तो उस चैलेंज को साइड में रखिए, क्योंकि हर बच्चे के दिमाग में एक ही आइडिया चल रहा होता है, ऐसा आतंकवादियों के हाथ में लग गया तो क्या होगा, इलाज कर देंगे यार उनका भी। ऐसे तो कल को आपके देश में इतनी सारी गाड़ियां चल रही हैं, वो किसी आतंकवादी के हाथ में लग गई तो क्या होगा। देश में इतनी सारी कारें चल रही हैं, कार में तो बम लगा के फोड़ते थे ना ये लोग, कार में बम लगा के कहीं खड़ा कर दिया तो फिर फट जाएगा। सुरक्षा तो उससे भी हो रही है ना, आगे भी हो जाएगी, तो बेफिक्र रहिए, देश की क्रांति में आगे बढ़िए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को यह बात समझ में आ जाए। इसी प्रकार से भारत के अंदर प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना नाम से भी एक योजना चली है, जिसमें ड्रोन का उपयोग किया जाएगा। ड्रोन का उपयोग क्या किया जा रहा है, इसके अंतर्गत क्या कर रहे हैं कि जितने भी प्रकार की देश के अंदर जगह हैं उनकी मैपिंग करने के लिए, जितने भी खेत खलियान मकान हैं उन सबको ध्यान से लोकेट करने के लिए ड्रोन का उपयोग किया जा रहा है, ताकि प्रॉपर्टी को अच्छे से एनालाइज किया जा सके। तो ये मैंने सारी जानकारियां आपको बता दी, निश्चित ही आपको फायदेमंद होंगी। ड्रोन रूल क्या है ये मैंने आपको यहां पर लिखित में दे दिया, क्योंकि मैं कई बार पहले कई बार पढ़ा चुका हूं, इसलिए अब दोबारा पढ़ाने की इनको जरूरत नहीं है, आपको ये यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की तरफ। अगली जानकारी क्या है आइए जानते हैं। साथियों, हाल ही के अंदर संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा कबीर दास जी के लिए, यानी अब कबीर दास जी तो है नहीं, उनकी रिसर्च के लिए, उनके फर्दर अध्ययन के लिए लोग ताकि ज्ञान प्राप्त कर सके, एक स्थापना की गई। किस चीज की स्थापना की गई? अकादमी की स्थापना की गई। कहां पर की गई? उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर के अंदर। किसने करी? राष्ट्रपति ने। संत कबीर अकादमी और अनुसंधान केंद्र स्वदेश दर्शन योजना के तहत इसका उद्घाटन किया गया। तो चलिए इस प्रश्न के साथ साथ देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट रूप से यहां बताना चाहूंगा कि आप कोई भी करंट की न्यूज पढ़ें, एक तरीका तो यह होता है कि जब आप वन डे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो आप केवल इतना याद कर लें कि बताइए संत कबीर अकादमी की स्थापना कहां हुई। आंसर है संत कबीर नगर। हो गया सर, मेरा तो इतना ही काम था। लेकिन आप लोग इस बार का भी UPSC प्रीलिम्स का पेपर देख लिए होंगे, मैंने कल ही टेलीग्राम पर शेयर किया था, खुद ने भी पेपर जाके देख लिया होगा, अभी मेंस आएगा तब भी देख लेना। वो जितने भी प्रकार के प्रश्न पूछता है उन प्रश्नों में कहीं ना कहीं करंट में उनका जिक्र जरूर हुआ होता है। अब पता चले कि आपसे संत कबीर के बारे में कभी जानकारी पूछ ली जाए, आप कहेंगे कि यार ऐसे तो हम क्या क्या याद करें। क्यों याद करें? क्योंकि देश के अंदर इस समय चर्चा है इनकी, इसलिए आपको भी संत कबीर के बारे में इसी सवाल के साथ साथ जानकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए। चर्चा करेंगे संत कबीर की। आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर यह बता दीजिए कि ये कौन से काल से संबंध रखते हैं। आप में से जो भी हिस्ट्री के विद्यार्थी हैं वो बता देंगे। उनमें से आधुनिक काल, मध्यकाल और वो जो पीछे वाला काल है हमारा वैदिक काल, आर्य काल, वो सब नहीं बता करके आप समझ पाएंगे कि मैं जब संत कबीर की बात करता हूं तो अध्यात्म के एक युग की बात करता हूं, जिनके प्रवर्तक के रूप में आप इन्हें जान सकते हैं। आप इनके बारे में आज मेरे साथ जुड़ करके बहुत सारी बातें जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं संत कबीर के बारे में जानकारी आपको देना। कौन थे संत कबीर, जिनके द्वारा कही गई कविताएं भक्ति मूवमेंट के अंदर, ये असल में भक्ति काल की बात की जा रही है, जिनके द्वारा कही गई कविताओं ने भक्ति काल के अंदर एक नई ऊर्जा का संचार किया था। कितना मायने रखते हैं ये, इसकी आप इस बात से समझ जाइए कि प्रेसिडेंट जो हमारे इंडिया के हैं उन्होंने मगहर के अंदर जो है संत कबीर की जो वहां वहां पर जो है संत कबीर एकेडमी जो है उस पर अपने द्वारा पुष्पांजलि अर्पित करी और स्वदेश योजना के अंतर्गत दर्शन योजना के तहत अकादमी की स्थापना करी। कहां पर? मगहर के अंदर। चलिए शुरुआत करते हैं। ये तो रही न्यूज कि उत्तर प्रदेश के अंदर जो कि मगहर नामक जगह है, मगहर, अब ये आप बता दीजिए कि कहां पर है, यूपी वाले विशेष रूप से कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। संडे के दिन मतलब कबीर दास जी की जो है वहां पर मगहर के अंदर मोर्टल वर्ल्ड ऑफ मगहर के अंदर इनकी स्थापना की गई है। यहां पर ये एक प्रकार का वो बना दिया गया है। चलिए तो अब मैं आपको यहां पर बताने की कोशिश करता हूं क्या है ये पूरी कहानी। आप कुछ चित्रों के माध्यम से इस जगह का दृश्य देख सकते हैं, किस प्रकार से ये पूरी कार्यक्रम हुआ, कहां पर हुआ। तो कबीर निर्वाण स्थली, जहां पर कबीर जी का मतलब निर्वाण हुआ था मगहर में, वहां पर सैंतीस लाख खर्च करके तो सौंदर्यकरण किया जाएगा उस स्थान का। संत कबीर अकादमी इकतीस पॉइंट उनचास करोड़ से निर्मित की जाएगी। स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत ये सारे कार्यक्रम किए जा रहे हैं। तो कौन थे संत कबीर? उत्तर प्रदेश के बनारस में फिफ्टींथ सेंचुरी के अंदर एक जबरदस्त कवि पैदा हुआ, एक सोशल रिफॉर्मर पैदा हुआ, जो कि भक्ति मूवमेंट का प्रोपोनेंट था, यानी कि प्रसारण करने वाला था। मैं इस बात को समझाऊं उससे पहले आपको कुछ बेसिक बातें बताता हूं। देखिए, हम जब बात करते हैं मिडाइवल युग की, मिडाइवल युग का मतलब भारत का वो काल जिस समय भारत में बहुत ज्यादा नैतिक मूल्यों का पतन हो रहा था, विदेशी आक्रमण हो रहे थे, दूसरे धर्म का इन्वेजन हो रहा था। ऐसी स्थिति में भारत के ही भीतर रह रहे लोगों ने, विशेष रूप से शंकराचार्य जी के नेतृत्व में, लोगों को उनके नैतिक मूल्यों को याद दिलाने के लिए, विशेष रूप से आप सबको एक चीज मैं याद दिला दूं कि आप जिस रामचरितमानस को आज पढ़ते हैं, इसके ऊपर प्रश्न भी है, मैं आपसे पूछूंगा अभी। तुलसीदास जी के द्वारा लिखी गई रामचरितमानस आज उत्तर भारत के अधिकांश घरों के अंदर या तो रखी है, या फिर उन्होंने सुनी है, या उनका पठन पाठन किया है। एक बेसिक सा सवाल आपसे यही पूछ लिया जाए कि बता दीजिए कि तुलसीदास जी किस काल में थे। काल से मतलब समझिए, आप यही समझ लीजिए कितने साल पहले थे। एक लमसम गैस लेकर के मुझे बता दीजिएगा कितने साल पहले तुलसीदास जी इंडिया में हुआ करते थे, क्योंकि आपने प्रभु रामचंद्र जी की जो सारी की सारी रामायण है वो तुलसीदास जी के द्वारा रचित रामचरितमानस के माध्यम से ही जानी सुनी है। इससे पहले जो वाल्मीकि की रामायण थी वो इतनी यूजर फ्रेंडली नहीं थी, यानी कि आप लोग उनको पढ़ करके उस प्रकार का रस का ज्ञान नहीं ले पाते थे जो तुलसी की रामचरितमानस से ले पाते हैं। कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि आपको ये भक्ति काल की बात बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाए। तो मेरे प्यारे साथियों, ये समझकर चलिए कि नवीं शताब्दी से लेकर के सत्रहवीं शताब्दी के बीच में नैतिक मूल्यों का भाव बढ़ाने के लिए, ऊंच नीच का भेदभाव मिटाने के लिए, भगवान के प्रति डर ना होकर के प्रेम बढ़ाने के लिए सभी धर्मों ने अपने अपने लेवल पर प्रयास किए। जहां हिंदुओं की हम बात करें तो हिंदुओं ने भगवान के भक्ति को दर्शाने के लिए भक्ति का भाव अपनाया। वहीं भक्ति में क्या क्या किया, भक्ति के अंदर गीत, संगीत, भजन, कीर्तन, इन सब का ध्यान किया। वहीं मुस्लिमों ने जो रिजिडिटी थी धर्म के अंदर, उससे निपटने के लिए सूफी संतों के माध्यम से कव्वाली का आयोजन किया। और वहीं इसी काल के दौरान, विशेष रूप से इसी मध्यकाल के दौरान, पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान सिखों के द्वारा गुरु बानी या गुरु कीर्तन किए गए। यानी कि लोगों के अंदर भगवान के प्रति भाव या फिर जो उनके आराध्य हैं उनके प्रति भाव पैदा करने के लिए, नैतिक मूल्यों का बढ़ावा देने के लिए। हाँ जी, कमेंट बॉक्स के अंदर आंसर देने शुरू हो गए हैं। हाँ जी, शनि चौधरी ने एक बहुत अच्छा आंसर दिया है और मैं असल में पूछना भी चाह रहा था।
वही आंसर असल में उन्होंने दे दिया है। अकबर के कंटेम्प्रेरी थे तुलसीदास जी, यानी कि जब भारत में अकबर का राज था उस समय तुलसीदास जी थे। हम और आपको बचपन से जो रामचरितमानस पढ़ी है उसे देखकर ऐसा लगता है कि तुलसीदास जी भगवान राम से मिले हुए थे, यानी कि उनका साक्षात्कार प्रभु से हुआ था। हो सकता है उनके विचारों में हुआ हो, तुलसी के राम थे। लेकिन क्या आपको पता है कि जब तुलसीदास जी ने रामचरितमानस को जिस भाव के साथ लिखा उसके पीछे बहुत बड़ा उद्देश्य क्या था? यही भक्ति काल। जिस भक्ति काल में प्रभु की भक्ति को इस प्रकार से महिमा मंडित किया गया ताकि परिवारों में जब राम नाम लिया जाए, आज आप जब किसी को विश करते हैं राम राम साहब या जय श्री राम साहब, जय श्री राम साहब, ये शब्द अपने आप में आपको कितनी सारी प्रेरणा देके जाता है। ये सब रामचरितमानस का कमाल है। जब आप राम जी का नाम लेते हैं तो आपके दिमाग में एक आदर्श पुत्र की व्याख्या होती है, एक आदर्श पति, एक आदर्श भाई, एक आदर्श राजा, एक आदर्श सच्चा प्रेमी, एक ऐसा व्यक्ति जिसने धर्म की रक्षा के लिए अधर्म का नाश किया हो, एक आदर्श व्यक्तित्व का भाव आपके अंदर पैदा होता है। यानी कि हमारे जहन में जो शब्द राम डाला गया वो असल में उसका सबसे बड़ा उद्देश्य यही था कि हमारे जीवन में नैतिक मूल्यों का बढ़ावा होता रहे। अदरवाइज हुआ क्या, पौराणिक काल को अगर हम थोड़ा पीछे की तरफ चलते हैं, हमारे थोड़े इतिहास को अगर पीछे की तरफ से देखते हैं तो हमें क्या मिलता है कि जो जात पात का भेदभाव था या जो ऊंच नीच का भेदभाव था, उसने लोगों में यह भाव पैदा कर दिया था कि भगवान जो है ना वो किसी एक कास्ट विशेष का ही एक अधिकारी है, यानी कि पूजा पाठ जो है वो पंडितों के ही बस की बात है। लेकिन इस भक्ति काल ने वो ऊंच नीच का भाव खत्म किया, भगवान से सबकी रीति लगाई। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि भक्तिकाल के अधिकांश संत, चाहे संत कबीर हो, चाहे संत रैदास हो, चाहे संत दादू दयाल हो, ये सब समाज की उन जातियों से बिलोंग करते थे जिन्हें कभी पूजा के लायक नहीं समझा जाता था। इन्होंने भक्तिकाल के अंदर वो भाव लोगों के मन में पैदा किया। इससे फायदा क्या हुआ? इससे समाज के अंदर सामाजिक मूल्यों का तो विकास हुआ सो हुआ, सामाजिक वैमनस्य भी खत्म हुआ, ऊंच नीच का भाव भी खत्म हुआ, जात पात का भेद भी खत्म हुआ। यानी आज के क्षेत्र में यदि यदि मैं आज के परिप्रेक्ष्य में यह बात करूं कि देश के राष्ट्रपति के द्वारा संत कबीर नगर के अंदर कबीर अकादमी की स्थापना की जा रही है, तो इसके पीछे बहुत सारे उद्देश्य हैं। मैं समझाने का प्रयास करता हूं। संत कबीर का जन्म जुलाहा जाति में हुआ। जुलाहा जो कि मुस्लिम हुआ करते थे। उस समय धर्म कन्वर्ट करके हिंदुओं से ताजा ताजा मुस्लिम बने लोगों में संत कबीर थे।
अब यहां पर समझने की बात है, मुस्लिम जुलाहा व्यक्ति जिसे धर्म में आस्था व्यक्त हुई, हिंदू रिलीजन के अंदर उनकी आस्था बनी, लोगों को उन्होंने बहुत सारे उपदेश अपने दोहों के माध्यम से दिए। कबीर के दोहे आज भी बड़ी मात्रा में प्रचलित हैं। जाति में वो जाति जो कि हमेशा एक मतलब उसमें निम्न जातियों में जिसको काउंट किया जाता था, आज जिन्हें आप अनुसूचित जाति कहते हैं, शूद्र में जिनको काउंट किया जाता था। इस प्रकार से आप एक पॉइंट से कितनी सारी चीजों की व्याख्या कर रहे हैं। आपने एक अकादमी की स्थापना करी जो यह बताने का प्रयास कर रही है कि देश में अगर सामाजिक सामंजस्य स्थापित होना है तो संत कबीर को पूजा जाना चाहिए। क्लियर? ये इसका उद्देश्य है। तो आइए थोड़ी बातें और मैं आपको यहां पर बताने का प्रयास करता हूं। तो यहां पर मैंने आपको यह बताने का प्रयास किया, मुस्लिम परिवार से मतलब इनका जन्म हुआ और ये भक्ति काल में हिंदू भक्त हुआ करते थे, हिंदू भक्ति काल के लीडर हुआ करते थे रामानंद, उनसे प्रेरित होकर के इन्होंने काम किया। इनके द्वारा कही गई पंक्तियां, ये प्रश्न बहुत ज्यादा पेपर में पूछा जाता है, आप इसे याद कर लें। इनके द्वारा कही गई जो मतलब कबीर जी के जो दोहे हैं वो सिखिज्म के अंदर, जो सिखिज्म के गुरु ग्रंथ साहिब है उसके अंदर भी देखने को मिलते हैं। देखिए मैं आपको ये चीज याद दिला दूं, जो सिख रिलीजन है वो भक्ति काल के दौरान ही पनपा है, उससे पहले सिखिज्म का कोई भी प्रमाण नहीं था। उस दौरान जो सिखिज्म की जो सबसे होली टेक्स्ट बुक लिखी गई that is Guru Granth Sahib, उसके अंदर जो वर्सेस लिखी हुई हैं उनमें कबीर जी के दोहे भी मेंशन्ड हैं। मेजर पार्ट ऑफ उनका जो काम है वो जो पांचवें सिख गुरु हुए गुरु अर्जन देव, उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर मेंशन किया, जो आज भी कबीर के दोहे के नाम से उस पुस्तक के अंदर विद्यमान है। ठीक है ना। इसी के साथ साथ उनकी लाइफ के अंदर मैंने जो जानकारी दी तथ्यात्मक रूप से, हाँ जी प्रशांत वर्मा लिख रहे हैं, दशरथ सुत तीहु लोक बखाना राम नाम का मर्म न जाना, कबीर दास जी का दोहा। देखिए ये जो आप लोगों ने बातें बोली ना, इन सब का उद्देश्य आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यहां पर क्या लॉजिक है। एक विद्यार्थी इतनी रात को मेरी तारीफ करने लग रहा है, केशव गुजर इनका नाम है, सर जी पूरा यूट्यूब चैनल देख लिया, आपके जैसा कोई नहीं पढ़ाता। और केशव ये लाइन कितनी जगह लिख के आए हो, बस ईमानदारी से ये और बता दो, मेरी नींद उड़ जाएगी मेरे भाई, है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर एक पॉइंट जो सबसे ज्यादा जानने का है वो ये है, इनका जन्म तेरह सौ अट्ठानवे या चौदह सौ अड़तालीस में, इनके जन्म को लेकर के थोड़ा सा डाइसी है मामला कि कब इनका जन्म हुआ। जुलाहा कास्ट से हुआ जो कि कन्वर्टेड थे इस्लाम के अंदर। फिर इन्होंने जिस प्रकार के कार्य किए, ये सब बातें मैंने आपको यहां पर लिखित में दे दिया है, ये सारी बातें मैं आप लोगों को समझा चुका हूं, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये बात समझ में आ जाए।
कबीर जी और उनके मतलब जो हैं उनको बीजक नाम की पुस्तक के अंदर रखा जाता है। कबीर जी को मानने वाले लोग कबीर पंथ के लोग कहलाए और ये अधिकांश दलित कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। सर केवल आपको ही लिखा है, ये मस्करा लगा रहा है। <laughs> चलिए खैर कोई नहीं, मैं मानता हूं कि आपने मेरे लिए ही लिखा होगा। ये UPSC के अंदर आया हुआ क्वेश्चन 2019 के अंदर का क्वेश्चन है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। निम्बार्क जो संत थे वो किसके कंटेम्प्रेरी थे? संत कबीर के बारे में पूछा गया कि उनके ऊपर इन्फ्लुएंस जो था वो शेख अहमद सिरहंदी का था, जबकि आपने गुरु रामानंद का देख लिया है, ठीक है ना। तो इस प्रकार के प्रश्न पेपरों के अंदर पूछे जाते हैं, वो मैंने यहां पर आपके सामने दे दिए हैं, ठीक है। चलिए, उम्मीद है कि आप लोग इस बात को प्रॉपर तरीके से अच्छे से समझ गए हों, ठीक है। क्या होता है ना, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा अच्छी चीजें होती है ना, उनके अंदर अंदर से जान लगा के पढ़ाना पड़ता है, क्योंकि आपको उन चीजों में इंटरेस्ट बहुत कम मात्रा में आ रहा होता है। लेकिन दवा जो कड़वी होती है वही स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है, यही कंसेप्ट है और इसी को ध्यान में रख करके हम उस एनर्जी को बचा के आप तक डिलीवर कर रहे होते हैं। ये सारे तथ्य जो मैंने आपसे साझा किए हैं, समझिए कि आपके सेशन में मैंने कबीर को पढ़ाया, यानी हिस्ट्री आपने आज के सेशन में सुनी, आपने इंटरनेशनल रिलेशंस के अंदर गल्फ का इंपॉर्टेंस आज के सेशन में सुना, आपने डिफेंस के सेक्टर में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के बारे में आपने सुना, आपने भारत की पॉलिसीज के अंदर ड्रोन नीति के बारे में आपने चर्चा करी, और अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सवाल हम डिस्कस कर रहे हैं एक बीमारी के बारे में। बीमारी है नाक से खून बहने वाला बुखार क्या है, आइए चर्चा करते हैं। रिसेंटली ये सुर्खी में है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी आपके सिलेबस का एक मेजर हिस्सा है, आइए हम चर्चा करते हैं। साथियों, एक बुखार इन दिनों चर्चा में है जिसका नाम है क्रीमियन कांगो रक्तस्रावी बुखार, Crimean Congo haemorrhagic fever virus CCHFV, ये इस समय सुर्खियों में है। जिन लोगों को यह बीमारी होती है उसके अंदर लगभग 10 से लेकर 40% लोग मर जाते हैं। नाक से खून आने वाला बुखार है ये। क्या न्यूज है आइए हम बताते हैं। नोज फीवर कैसे फैलता है, ये सारी बातें मैं आपको इसके सेशन के अंदर बताने का प्रयास करता हूं। नोज ब्लीड फीवर हाल ही में भारत के अंदर दो जगह पर देखा गया, उनमें से एक महिला की इसके अंदर मौत हो गई। जिसको नोज ब्लीड फीवर मिला उसमें से एक महिला की मौत हो गई, लेकिन फिर भी घबराने की जरूरत नहीं है। घबराने की जरूरत इसलिए नहीं है कि यह गुजरात के किसी एक्सट्रीम एंड में कहीं मिला था और फिर वहां पर से जिनको मिला उसके बाद में फिर संक्रमण की इसकी कोई खास खबर बाहर आई नहीं। भारत के अंदर Indian Council of Medical Research, National Institute of Virology ने कहा है कि हम पूरी तरह इससे निपटने के लिए तैयार हैं, इसलिए घबराने की आपको जरूरत नहीं है। भावनगर के अंदर मार्च और अप्रैल में इसके केसेस मिले थे, फिलहाल सारे मामले सेटल हैं। होता क्या है इसके अंदर? इसके अंदर आपके नाक से खून आता है बुखार के अंदर, ठीक है ना।
जैसा कि नाक नाम से स्पष्ट है, नोज ब्लीड फीवर, यानी कि नाक जो है उसमें से खून आता है जब बुखार होता है। इसे क्रीमियम कॉन्गो हेमोहेरिक फीवर कहा जाता है। इसके जब मतलब ये डिटेक्ट होता है तो इसके बाद ऐसा होता है, ठीक है ना। लास्ट वीक जो है वो एएफपी के अंदर WHO के द्वारा इसको रिकॉर्ड किया गया था। अभी तक 19 लोग इसकी वजह से मारे जा चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स को अगर बात माना जाए तो मैंने वो बता दिया है, रिसेंटली भारत के अंदर एक महिला इसकी वजह से मरी थी, ठीक है। Crimea Congo haemorrhagic fever virus जो है ये किस प्रकार से फैलता है, तो ये जानवर से इंसान में फैलने वाला बीमार है, बीमारी है, इसलिए इसे जूनोटिक डिजीज के रूप में रिकॉग्नाइज किया जाता है। यानी ये बीमार बीमारी जो है ये जानवर से इंसान में आती है। सबसे पहले इसमें बाइट के काटने से, टिक के काटने से, जो जो गाय भैंस पर कीड़े चलते हैं उनकी वजह से ये जानवरों में सबसे पहले आती है और उसके बाद से फिर ये इंसान में पहुंचती है। सीसीएचएफ वायरस जो है फिर ये टिक बाइट जो इंसान को काट लेता है उसके बाद ये इंसान में एंट्री कर जाती है। यानी कि एक प्रकार से यूं समझिए कि पहले जानवर में आया, जानवर से इंसान में आया। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि जो जानवर कटने के लिए यानी स्लॉटर हाउस में भेजे जाते हैं उनके इन्फेक्टेड ब्लड से या उनके टिश्यू से इंसान में एंट्री करता है। इसमें होता क्या है, नाक की जो अंदर की झिल्लियां हैं वो कट जाती हैं, मेम्ब्रेन कट जाती हैं, ब्लड वेसल्स लीक करने लगती हैं और फिर खून आने लगता है, ठीक है ना। फीवर हो जाती है, हेडेक होने लगता है, इस प्रकार की चीजें इसके अंदर होने लगती है। क्या यह मृत्यु के कारक है, मृत्यु के लिए जिम्मेदार है? जी हां, 10 से लेकर 40% लोग इस बीमारी से मर जाते हैं। अभी तक इसकी कोई भी वैक्सीन तैयार नहीं हो पाई है। 10 से लेकर 40% इसके अंदर लोग मरने की मतलब गुंजाइश निकल करके आती है, ठीक है ना। इसलिए घबराने की जरूरत इसके अंदर फिलहाल आपको नहीं है, ज्यादा संक्रामक नहीं है। लेकिन दो देशों का नाम जुड़ा है, कांगो और क्रीमिया, तो आप उस तरह से इसको याद कर लें। एक फीवर है जो कि वायरस जनित है, इसलिए आप इसे याद कर लें। नाक से खून बहता है, रिसेंटली सुर्खियों में है, तो हेल्थ के इशू से आप इसे ध्यान रख सकते हैं। फिलहाल के लिए यह जानकारी उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे जरूर साथियों के साथ शेयर करिएगा, साझा करिएगा, ठीक है। अन्य साथियों के साथ में अब हम थोड़ा आपको यहां से आगे जो 6 से लेके 15 तक के क्वेश्चंस हैं वो आपको as it is single liner question answer के रूप में आपको पीडीएफ में प्राप्त हो जाएंगे क्लास पूरी होने के बाद टेलीग्राम पर। इसके अलावा जो अन्य जानकारियां हैं वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूं। महत्वपूर्ण जानकारियों में सबसे पहली जानकारी रेफरल कोड की है। मेरा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज करके अनअकैडमी पर आप 10% डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। रोजाना सुबह आपकी स्पेशल क्लासेस हो रही हैं 7:30 बजे, जिसमें मैं आपको ज्योग्राफी की मैपिंग करा रहा हूं। आप उसे ज्वाइन करें, उसका लिंक कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगा।
SSC अश्योर हमारे द्वारा SSC कैटेगरी के अंदर एक ऑप्शन दिया जा रहा है, जिसमें एक साल के subscription के साथ में आपको छह महीने का एक्सटेंशन दिया जा रहा है। छह से लेकर दस जून के बीच में यदि आप SSC का subscription लेते हैं। UPSC के अंदर अनअकैडमी लाइट करके हमारा ऑप्शन है, जिसमें कि आप हमारे साथ टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। लगभग पचपन हजार से ज्यादा बच्चे अभी तक हमारी टेस्ट सीरीज ले चुके हैं, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। UPSC कैटेगरी के अंदर अनअकैडमी के कोर्सेज को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो हमारे कोर्सेज के अंदर बहुत सारे बेस्ट एडुकेटर्स का कंटेंट आपको एक जगह पर मिलता है। आप अपने हिसाब से उन्हें जब चाहें देख सकते हैं, लाइव भी देख सकते हैं, रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, कई बार भी देख सकते हैं। जब तक subscription रहता है तब तक देख सकते हैं। पूरा प्रिंटेड मटेरियल आपको दिया जाता है, साथ में आपको प्रॉपर मेंटरशिप दी जाती है और डेली आंसर प्रैक्टिस आपको हमारे प्लस कोर्सेज के अंदर उपलब्ध कराई जाती है। जून आठ को हमारे कोर्सेज का प्राइस इजाफा होगा। इससे पहले आप दो साल का subscription अगर चाहें तो छियासी हज़ार में UPSC का कोर्स परचेज कर सकते हैं। बारह महीने का कोर्स इकसठ हजार रुपए में है, आप इसे परचेज कर लें। अंकित टेन लगाकर आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। यदि आपका दो साल UPSC का subscription रहा और उसके बाद भी अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो अनअकैडमी अश्योर करता है कि आपको एक साल का फ्री एक्सटेंशन दिया जाएगा। ये अनअकैडमी का ऑफर है, यानी कि दो साल के subscription के साथ एक साल का subscription आपको फ्री में उपलब्ध करवाया जाएगा। ये हमारे द्वारा किया गया कमिटमेंट है। आप लाइव मेंटरशिप प्रोग्राम भी हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको डेडिकेटेड मेंटर उपलब्ध करवाया जाता है, जिसके साथ जुड़ करके आप अपनी क्लासेस को कंटिन्यू कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें। धन्यवाद।